हेलो एवरीवन, मैं अमित TOPPERS COS ACADEMY पे आपका स्वागत करता हूं। तो बेटा हम लोग क्या देखेंगे कि हम जो economics की सीरीज चला रहे थे, अब उसका एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बेटा वीडियो को मिस मत करना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ से बनते हैं, है ना। तो वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत करना, ठीक है, पूरा वीडियो देखेंगे। चलो अब यहाँ पे क्या हुआ, हम यहाँ पे क्या करते हैं कि आपका मनी जो है, मनी और बैंकिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उस टॉपिक को समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। छोटी सी एक स्टोरी सुनाता हूँ, उस स्टोरी से समझना कि आपका मनी क्या होता है और आपका जो मनी है उसकी रिक्वायरमेंट क्या है। ये सारी चीज़ें आपको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आप समझोगे ना तो आगे के जो आपकी इकोनॉमी की बहुत सारी और जो चीज़ें हैं वो आपको क्लियर होती हुई जाएंगी, ठीक है। चलो छोटी सी कहानी सुनना। आपका बहुत पुरानी बात है, बहुत पुरानी एंशिएंट टाइम, आज से पाँच लाख, स-, दस लाख, पाँच करोड़ पुरा-, साल पुरानी बात है आपका। तब क्या होता था, ह्यूमन जो है वो आपका जस्ट उसका एग्जिस्टेंस जो है वो शुरू हुआ था। ह्यूमन का एग्जिस्टेंस शुरू हुआ था, मतलब जब इंसान आपका बिल्कुल इंसान, पहला इंसान आया, पहला इंसान आएगा, पहला इंसान जंगलों में घूमता रहेगा, घूमता रहेगा और वो आपका कुछ ना कुछ जंगलों में जो उसे फल मिलेंगे वो खाता रहेगा, जानवर मार के खाता रहेगा, इस तरीके से वो अपना जीवन जो है वो चलाता रहेगा, है ना। उस तरीके से उसका जीवन यापन चलता रहेगा भाई। अब क्या होगा, जब उसका जीवन यापन चलेगा और धीमे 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 जब आपका ग्रोथ होती जाएगी, धीमे धीमे लोग जो हैं वो बढ़ते जाएंगे, एक इंसान से दो, दो से कई सारे जब इंसान हो जाएंगे, तब आपका क्या होगा, तब जो इंसान है ना उसे कुछ चीज़ों की ज़रूरत महसूस होगी। अच्छा, ज़रूरत क्यों महसूस होगी, थोड़ा सा समझना। मान लो एक इंसान है, मैं उसका नाम यहाँ पे पप्पू मान लेता हूँ। पप्पू सीरीज है तो भाई मैंने बोला था सारी कहानियाँ जो है वो पप्पू के नाम पे ही होंगी, ठीक है। तो एक इंसान जो है जिसका नाम पप्पू है, अब पप्पू क्या है, पप्पू जंगलों में घूम रहा था। पप्पू जंगलों में घूम रहा था तो पप्पू ने क्या किया, कुछ फल खा लिए, है ना। पप्पू को लगा कि यार कुछ फल मैं तोड़ के रख लेता हूँ, बाद में खाने के काम आएंगे। तो पप्पू जो है वो कुछ फल तोड़ के अपने साथ ले आया, अपने पास रख लिया उसने कुछ फल। अब क्या हुआ, लेकिन पप्पू को है ना शाम को मन किया कि यार मछली खाता हूँ आज तो, आज मेरा जो है वो नॉनवेज खाने का मन है तो मैं आज मछली खाता हूँ। लेकिन पप्पू के पास मछली नहीं थी, है ना। तो वो गया, उसने अपने दोस्त से पूछा, उसके दोस्त ने बोला भाई मेरे पास मछली है। तो पप्पू ने बोला गप्पू से, भाई तू मुझे मछली है ना वो दे दे मुझे, है ना, बदले में तू क्या कर, मेरे से जो मेरे पास फल रखे हुए हैं वो फल जो है तू वो मेरे से ले ले और उसके बदले में मछली मुझे दे दे, ठीक है। तो पप्पू ने क्या किया, अपने दोस्त को म-, फल दे दिए और बदले में गप्पू ने क्या किया, उसे मछली दे दी, ठीक है। तो मतलब दोनों ने क्या किया, दोनों की एक दूसरे की ज़रूरतें पूरी कर ली। मतलब जो पप्पू को मछली की ज़रूरत थी तो गप्पू ने उसे मछली दे दी और पप्पू ने बदले में उसे क्या दे दिए, फल दे दिए, है ना। तो इस तरीके से एक सिस्टम आया, एक गुड्स ऑफ एक्सचेंज किए हमने, जो गुड्स थे, प्रोडक्ट थे, उन्हें हमने एक्सचेंज किया, है ना।
अब क्या हुआ, ऐसे ही पप्पू को किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ती थी तो पप्पू ने फलों का स्टॉक कर रखा था, क्योंकि पप्पू को फलों पे मतलब पेड़ पे चढ़ के फल तोड़ने आते थे, तो पप्पू ने फलों का स्टॉक कर रखा था। तो पप्पू अपने दोस्त के पास जाता और उसे बदले में फल देता और फल देता और उसके बदले में जो उसे ज़रूरत होती वो चीज़ जो है वो उससे ले लिया करता था। तो इस तरीके से है ना चीज़ें आपकी चलती रहेंगी। लेकिन अब धीमे धीमे क्या होगा कि अगर एक बार, जैसे एक बार क्या हुआ, पप्पू को अभी तो चीज़ें चल रही थी, अब ठंड का मौसम आया, ठंड का मौसम आया तो पप्पू को है ना रात में तेज़ हवाएं चल रही हैं, है ना, पप्पू को ठंड लग रही है। भाई अब क्या करूं मैं, मुझे तो ठंड लग रही है, मुझे ठंड लग रही है तो भाई मुझे कुछ ऐसी चीज़ चाहिए जिससे मैं अपनी बॉडी को कवर कर पाऊँ। तो पप्पू को याद आया कि हाँ यार जानवर की खाल अगर मिल जाती मुझे तो मैं क्या करता, जानवर की खाल से अपनी बॉडी को कवर कर लेता और मैं यहाँ पे ठंड से बच जाता। ठीक है, तो अब यहाँ पे अब उसे ठंड से बचना था, उसे जानवर की खाल चाहिए थी। अब उसके पास जानवर की खाल तो थी नहीं, हाँ बट उसका एक दोस्त था, उसके पास जानवर की खाल थी। तो उसने अपने दोस्त से बोला कि तू है ना ये जानवर की खाल मुझे दे दे क्योंकि मुझे ठंड लग रही है, बदले में तू है ना मेरे से फल ले ले। तो उसका दोस्त बोलता है कि भाई देख, मैं फल खाता नहीं हूँ, तो मुझे अगर जो तुझे अगर तू जो जानवर की खाल चाहिए तो मुझे बदले में कोई ऐसी चीज़ दे जो चीज़ मेरी ज़रूरत की हो। ठीक है, तो अब यार पप्पू ढूंढता रहेगा कि यार मैं इसकी ज़रूरत की चीज़ कहाँ से लाऊं, क्योंकि मुझे तो ज़रूरत है इस खाल की क्योंकि मुझे ठंड लग रही है, लेकिन इसे जो ज़रूरत है वो चीज़ मेरे पास नहीं है, मेरे पास जो फल हैं वो ये फलों की ज़रूरत इसे नहीं है। तो यहाँ पे ये जो सिस्टम था ना एक्सचेंज वाला, ये सिस्टम फेल हो जाएगा, है ना। चलो पहले तो हम ये देखते हैं एक्सचेंज वाला सिस्टम था क्या। ये एक्सचेंज वाला सिस्टम क्या था? barter system. इसे हम क्या बोलते थे आपका? barter सिस्टम, है ना। विनिमय, विनिमय व्यवस्था जो है, अब विनिमय व्यवस्था जो है उसमें क्या था कि आप सामने वाले को एक चीज़ दोगे, बदले में सामने वाला आपको कुछ चीज़ दे देगा, है ना। लेकिन ये सिस्टम कब एग्जिस्ट करेगा, कब ये सिस्टम आपका चलेगा? जब डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट हो, जब ऐसा सहयोग हो, जब आपका ऐसा संयोग हो कि सामने वाले को उस चीज़ की आवश्यकता है जो आपके पास है और आपको उस चीज़ की आवश्यकता है जो सामने वाले के पास है। अगर ऐसा आपकी आवश्यकताएं हैं, ऐसा दोहरा सहयोग होता है कि एक दूसरे की आवश्यकता की चीज़ें आप दूसरे के पास हैं, तो तो ये सिस्टम आपका चलेगा। बट अगर ऐसा नहीं होता, जैसे मैंने अभी दूसरा केस बताया था ना, पप्पू को ठंड लगी तो उसे क्या ज़रूरत थी, उसे खाल की ज़रूरत थी, है ना। देखो ये खाल पहने हुए है, है ना, उसे खाल की ज़रूरत थी। लेकिन उसने दोस्त ने क्या बोला कि भाई मैं तुझे खाल तो दे सकता हूँ, लेकिन बदले में जो मुझे चाहिए वो तो मुझे मिला नहीं, है ना। मतलब क्या है, बदले में मुझे तेरे से फल नहीं चाहिए, मुझे कुछ और चाहिए, मुझे मछली दे दे या और मेरी कोई ज़रूरत की चीज़ है वो मुझे दे दे, तो, तो, तो मैं तुझे खाल ये दे सकता हूँ। यहाँ पे barter सिस्टम जो है वो फेल हो जाएगा। ठीक है, तो अगर आपसे पूछा जाए barter सिस्टम की लिमिटेशंस क्या-क्या हैं, क्या कैसी ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जहाँ पे आके आपका ये barter सिस्टम विनिमय, अ, से, व्यवस्था जो है वो आपका फेल हो जाती है। तो वो हम सिस्टम देखते हैं या वो पॉइंट देखते हैं। पहला क्या है, lack of double coincidence of want.
कि अगर भाई मुझे जिस चीज़ की ज़रूरत है वो सामने वाले के पास है, बट मेरे पास वो चीज़ नहीं है जिसे, जिसकी ज़रूरत सामने वाले को है, तो यहाँ पे ये सिस्टम क्या होगा आपका, फेल हो जाएगा। यहाँ पे ये सिस्टम आपका ढंग से नहीं चल पाएगा, है ना, जैसे अभी हमने खाल वाले केस में देखा। दूसरी चीज़ क्या है, दूसरी चीज़ है lack of common measure of value, ठीक है। चलो अब यहाँ पे अगर मैं आपसे बोलूँ कि भाई अगर एक चीज़ के बदले में एक चीज़ देनी है, मतलब एक मछली के बदले में अगर मुझे एक फल देना है, चलो कोई बात नहीं चल जाएगा। मैंने क्या किया, गेहूँ की फसल कर ली। अब गेहूँ का तो दाना बहुत छोटा सा होता है, है ना, तो अब भी क्या यही होगा कि एक गेहूँ के दाने के बदले में एक मछली मिलेगी, है, या फिर अब भी यही होगा कि एक गेहूँ के दाने के बदले में कोई मुझे खाल दे देगा, पूरे एक जानवर की एक खाल दे देगा, है ना। ऐसा नहीं हो पाएगा ना, ऐसी चीज़ें नहीं हो पाएंगी ना। तो कौन किसके बदले में कितनी चीज़ें मिलेंगी, एक आपको चीज़ समझ में आ रही है कि मैं कितनी चीज़ें दूंगा उसके बदले में मुझे कितनी चीज़ें मिलेंगी, ये चीज़ कैसे आपका डिफाइन होगी? ये तो आप बस आपकी मर्जी पे चलेगा कि हाँ भाई ठीक है तू इतना दे दे तो मैं ये दे दूंगा, तो ये कोई स्टैंडर्डाइजेशन नहीं होगा ना, कोई स्टैंडर्ड नहीं होगा ना, है ना, कोई आपके मानक नहीं बन पाएंगे ना। इस वजह से barter सिस्टम यहाँ पर भी जो होता है वो फेल हो जाता है कि आपकी कॉमन मेजर वैल्यू नहीं होता है कि हमें अगर कोई चीज़ खरीदनी है, हमें सामने वाले से अगर कोई चीज़ लेनी है तो उसके बदले में हम उसे कितनी चीज़ देंगे जिसके बदले में वो हमें वो चीज़ जो हमें ज़रूरत वो देगा। तो यहाँ पे भी barter सिस्टम फेल हो गया। तीसरा क्या है, lack of standard of deferment, है ना, या डिफर्ड पेमेंट हम बोलते हैं कि आपका डिफर्ड पेमेंट जो है वो आपका डिफर्ड पेमेंट हम कैसे करेंगे, ठीक है। अब डिफर्ड पेमेंट क्या होता है कि भाई मुझे अगर कोई सी चीज़ की ज़रूरत है और मेरे पास अगर पैसा नहीं है तो मैं क्या बोलूँगा कि सर ये चीज़ है ना मुझे उधार दे दो, मुझे लोन पे दे दो, मैं आपको बाद में पैसा देता रहूँगा। barter सिस्टम में ऐसी कोई चीज़ एग्जिस्ट ही नहीं करती। एग्जिस्ट क्यों नहीं करती? क्योंकि barter सिस्टम में आपका करेंसी जो है आपका रुक ही नहीं सकती। आपको नहीं पता ना कि आपको अभी आपने चीज़ ली उसके बदले में आप कल या परसों या कब चीज़ें दोगे, कैसे दोगे। तो barter सिस्टम में आपका डिफर्ड पेमेंट जो है वो भी आपका एग्जिस्ट नहीं करता। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है वो है कि आप barter सिस्टम में पैसे को आप जो है वो स्टोर नहीं कर सकते हो। अभी आपके पास पैसा आया, आपकी सैलरी आई, आपने अपनी सैलरी क्या करी, बैंक में जमा कर दी। अब आपको जब ज़रूरत है आप बैंक से पैसा निकालते जाओगे, है ना। लेकिन barter सिस्टम में तो ऐसा नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? कि भाई मैंने क्या किया, मेरे पे फल हैं तो फल मैंने रख लिए, कितने दिन चलेंगे, एक दिन, दो दिन, चार दिन, दस दिन, आपका कुछ टाइम बाद वो फल क्या होंगे, ख़राब हो जाएंगे, है ना। तो भाई ख़राब हो जाएंगे तो फिर क्या होगा, भाई ख़राब हो जाएंगे तो फिर हम उसे आगे यूज़ नहीं कर पाएंगे ना। तो हमारे पास जो पैसा था जिसे हम एज अ मनी कंसीडर कर रहे थे, जिसे हम एज अ वेल्थ कंसीडर कर रहे थे, क्या हम उसे आगे तक आपका प्रिजर्व करके स्टोर करके रख पाएंगे? नहीं रख पाएंगे, ख़राब हो जाएगा। यहाँ पे आपका लैक ऑफ स्टोरेज भी आपका एक इशू था barter सिस्टम में। अच्छा, ये इशू भी बोल सकता हूँ मैं कि ये प्रॉब्लम थी, बट अगर ये चीज़ आपका अभी भी ऐसी ही चलती तो मैं बोलता हूँ कि आपका ये बहुत एक बहुत अच्छी चीज़ थी। क्योंकि अभी क्या होता है भाई, लोग करप्शन करते हैं क्योंकि हम पैसा ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमा लें और वो पैसा इकट्ठा करके हम बैंक में भर लें, घरों में भर लें, ऐसी चीज़ें होती हैं ना, करप्शन होता है, लोग ज़्यादा से ज़्यादा पैसे के पीछे भागते हैं। लेकिन अगर देखो barter सिस्टम में ये लैक ऑफ स्टोरेज वाला इशू जो था ना, कहने को तो उस टाइम पे इशू था, अगर ये चीज़ अभी भी एग्जिस्ट करती तो क्या कोई करप्शन करके स्विस बैंक में पैसा जमा करता? कर ही नहीं पाता बेटा, कैसे जमा कर लेता स्विस बैंक में पैसा? क्योंकि अगर वो करता तो जिस फॉर्म में पहले करेंसी थी, ये फलों और इनकी फॉर्म में खराब हो जाता। तो यहाँ पे आपका वर्ल्ड एक बहुत अच्छे लेवल पे चीज़ें हो सकती थी, करप्शन आपके ना के बराबर होते अगर ये सिस्टम आपका अभी भी एग्जिस्ट करता तो। चलिए वापस आते हैं हम आपका। तो यहाँ पे barter सिस्टम में कुछ लिमिटेशन थी, barter सिस्टम में लिमिटेशन थी, इस वजह से हमने क्या किया, कुछ और सिस्टम निकालने की कोशिश करी। तो वहाँ पे अभी हम क्या देखेंगे, इवोल्यूशन ऑफ मनी, कैसे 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 आपका जो पैसे का सिस्टम है, वो जो अभी आपका सिस्टम है जहाँ पे आप एक फ़ोन पे यूपीआई करते हो यूज़ और आप पेमेंट कर देते हो, तो वहाँ तक हम कैसे आए, ये थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। देखो पहले आपका barter सिस्टम था, अभी हमने देखा barter सिस्टम में क्या क्या लिमिटेशंस थी। तो barter सिस्टम के बाद हमने क्या किया, हमने कहा कि हम कुछ ऐसा कॉमन मीडियम निकालते हैं जिसमें आपका हम चीज़ें जो है वो यूज़ करेंगे। मतलब अगर मुझे कोई चीज़ चाहिए तो मैं उस चीज़ को दे दूंगा, बदले में आप मुझे फल दे दोगे। मैं उसी चीज़ को दे दूंगा तो बदले में मुझे खाल मिल जाएगी, बदले में मुझे मछली मिल जाएगी, बदले में मुझे और जो ज़रूरत की चीज़ें हैं वो मिल जाएंगी। तो यहाँ पे इन्होंने डिसाइड क्या किया कि जो समुद्र के पास कौड़ियाँ मिलती हैं, है ना, सीप बोलते हैं, ठीक है, शेल जो होती हैं ये आपके मोती वगैरह की, उन्होंने ये कौड़ियों को डिसाइड कर लिया कि ये कौड़ियाँ जो है ना, ये आपका वो है, जो कौड़ियाँ जो हैं ये आपका जो है होगा पैसा होगा, ये मनी होगा, इससे हम चीज़ें डील करेंगे। लेकिन देखो बेटा इसमें क्या लिमिटेशन है। पहली चीज़, ये आपके किसकी होती है, कैल्शियम की बनी हुई होती हैं, एनवायरनमेंट के टच में आने के बाद ये धीमे धीमे डिग्रेड भी हो जाती हैं, ख़राब भी हो जाती हैं, ख़राब होकर टूट गई, आपने बहुत सारी कौड़ियाँ इकट्ठी कर रखी थी, टूट गई, आपका पैसा ख़त्म हो गया, है ना। ये आपका वैसे भी जो इनमें एक डिके प्रोसेस होता है, आपने बहुत सारी एक जगह इकट्ठी करी, आपस में टकराई, उसकी वजह से ये ख़राब हो गई। या फिर क्या हुआ कि भाई ये आपका जो वाटर बॉडी के पास में मिल रही है, है ना, किसी नदी के, किसी समुद्र के पास में मिल रही हैं। अगर कोई बंदा दूर रहता है तो वो यहाँ पे, यहाँ पे आप देखो जो समुद्र से या आपके नदियों से दूर रहता है उसे तो ये मिलेंगी नहीं, तो वो बेचारा गरीब रह जाएगा, है ना, वो आपका क्या होगा, गरीब रह जाएगा, और बाकी ये जो है ये अमीर हो जाएंगे, है ना, जो नदियों के समुद्र के पास रहेंगे। तो ये भी एक सिस्टम आप देख रहे हो, इसकी वजह से भी क्या होगा, आपका दिक्कतें होंगी, इसकी वजह से भी आपका प्रॉब्लम होंगी, ठीक है। तो हम कुछ ऐसा ढूंढने की कोशिश करेंगे जो इससे भी अच्छा हो, जो हर सीजन में हर उसमें आपका रह पाए, है ना। तो यार यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम अगली चीज़ ढूंढेंगे आपका, हम यहाँ पे शुरू करेंगे मेटल करेंसी, है ना। हम आपने देखा होगा अशोका के टाइम पे, गुप्तास के टाइम पे आपका क्या होता था, मेटल करेंसीज चलते थे। मेटल करेंसी मतलब हमने मेटल की जो है ना वो करेंसी बना रखी थी, उससे हम डील किया करते थे। मेटल की करेंसी में हमने बहुत सारे मेटल होते हैं, हमने देखा कि हम उन मेटल की करेंसी बनाते हैं जो आपका लिमिटेड है, मतलब जो हर आदमी को ना मिले। तो हमने यहाँ पे करेंसी बनाई, जनरली जो करेंसी थी वो आपकी गोल्ड की थी, या तो गोल्ड या सिल्वर, है ना। तो जनरली हम गोल्ड और सिल्वर की करेंसी जो थी वो डील कर रहे थे, है ना। तो जो हम गोल्ड और सिल्वर की करेंसी डील कर रहे थे, फिर हमने यहाँ पे <laughs> क्या किया कि गोल्ड और करेंसी और सिल्वर की करेंसी में एक इशू आया। इशू क्या आया कि बेटा गोल्ड और सिल्वर लिमिटेड मेटल है। लिमिटेड मेटल होने का मतलब क्या है कि यहाँ पे ये बहुत बड़े अमाउंट में आपको नहीं मिलते हैं। जब ये बहुत बड़े अमाउंट में नहीं मिलते हैं तो यहाँ पे आपको दिक्कत क्या होगी कि जब आपकी अर्थव्यवस्था, जब आपकी इकोनॉमी आपका ग्रो करेगी, ग्रो करेगी, आपके पास ये मेटल नहीं होंगे तो आप उतनी बड़ी अर्थव्यवस्था के लिए उतना गोल्ड उतना सिल्वर कहाँ से लाओगे, है ना। तो जब उतना गोल्ड उतना सिल्वर आप नहीं ला पाओगे तो उसकी वजह से इशू क्या होगा, आपकी अर्थव्यवस्था में इन्फ्लेशन वाली चीज़ें आ जाएंगी। आगे हम इन्फ्लेशन पढ़ेंगे भी, महंगाई बढ़ जाएगी, है ना। तो इस चीज़ को हम आपका ख़त्म करने के लिए हमने क्या किया, पेपर करेंसी शुरू कर दी, है ना। फोर्टीन सेंचुरी में आपका चाइना की तरफ, इंडिया में और आपका मिडिल ईस्ट की तरफ जो ईरान वाला पोर्शन है उधर आपका ये पेपर करेंसी जो है वो शुरू होगी, ठीक है। पेपर करेंसी है भाई, पेपर के नोट आपने देखे हैं, होते हैं। अब इंट्रिंसिक वैल्यू इनकी जो होती है वो अलग अलग है, वो हम देखेंगे फिएट करेंसी वगैरह, वो आपके एग्जाम में उतना डीप में नहीं आता तो हम उतना ध्यान नहीं देंगे, बट हाँ ऐसी चीज़ें आपकी होंगी। अब पेपर करेंसी से धीमे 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 बढ़ के हम किस पे आ जाएंगे, प्लास्टिक करेंसी पे, जो आपके कार्ड वगैरह होते हैं। और प्लास्टिक करेंसी से हम आपका ग्रो करके कहाँ आ जाएंगे, अभी आपका जो यूपीआई पेमेंट वगैरह होता है वहाँ पे, ठीक है। इस तरीके से एक इवॉल्व हुआ मनी, जो barter सिस्टम से हुआ और जो अभी तक हम आपका देखते हैं समझते हैं वहाँ तक ही आपका पहुँचेगा, ठीक है। तो इवोल्यूशन ऑफ मनी हमने देखा, हमने कुछ प्रॉब्लम्स भी देखे, क्या प्रॉब्लम्स है जिसकी वजह से ये सिस्टम ऐसे धीमे धीमे करके ये इस तरीके से आपका ग्रो किया, ठीक है। चलिए अब हम आगे देखते हैं। अब बेटा अगर आपसे पूछा जाए कि मनी क्या होता है, है ना, अगर आपसे सिंपली पूछा जाए कि भाई मनी जो है वो क्या होता है, तो हम क्या बोलेंगे, ऐसी कमोडिटी होती है जो सब लोगों की सहमति से, है ना, सब लोगों के कंसेंट से हमने चूज़ करी है, हमने सेलेक्ट किया है, जिसे हम Medium of Exchange में, हमें अगर कोई गुड लेना है, हमें कोई वस्तु लेनी है, हमें कोई भी सर्विस चाहिए, तो हम क्या करेंगे, उसके बदले में वो कमोडिटी जो है वो दे देंगे, उसी को हम मनी बोलते हैं। पेपर करेंसी के फॉर्म में भी आपने देखा, आपने पेरिशेबल गुड्स के यानी कि फलों के और आपके जो ऐसी खाने वाली चीज़ें होती हैं उसको भी आपने एज अ करेंसी देखा, आपने मेटल में भी करेंसी देखी, आपने प्लास्टिक में भी करेंसी देखी, और अभी जो करेंसी चल रही है आपका यूपीआई पेमेंट, वो तो बेटा बिल्कुल वर्चुअल चल रही है, है ना, उसमें तो आपको कुछ चीज़ दिखती भी नहीं है। तो मतलब यहाँ पे मनी होने के लिए आपको सबसे इंपॉर्टेंट क्या चीज़ है कि सब लोगों की सहमति होनी चाहिए, है ना, कि हम इस चीज़ को करेंसी मानेंगे और कोई चीज़ आपकी ज़रूरी नहीं होती है। वो पेपर की भी हो सकती है, वो प्लास्टिक की भी हो सकती है, हो सकता है कल को आपको किसी और फॉर्म में मनी मिल जाए, लेकिन आपने जिस चीज़ को एक, आपने ये मान लिया कि हाँ भाई ये चीज़ आपका जो कि इसे हम मानते हैं कि इसे हम आपका गुड्स और सर्विसेज खरीदने के लिए यूज़ करेंगे, उसे आपने क्या बोल दिया, करेंसी बोल दिया या मनी बोल दिया, ठीक है। चलिए अब देखो मनी के बारे में हम कुछ चीज़ें और देखते हैं कि मनी के फंक्शंस क्या होते हैं। तो ये दो तरीके के फंक्शन होते हैं मेनली जो आपको मिलते हैं, प्राइमरी फंक्शन और सेकेंडरी फंक्शन। प्राइमरी फंक्शन सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे पहला फंक्शन जिसकी वजह से हमने ये मनी शुरू किया था वो क्या था, Medium of Exchange. कि मुझे कोई चीज़ खरीदनी है, आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है, तो हम यहाँ पे जो डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स ना हो, है ना, तो आपकी आवश्यकताओं की दोहरी, दोहरा संयोग ना हो, तब हम जो आपका चीज़ें यूज़ करेंगे वो क्या होगा, आपका मनी होगा। दूसरी चीज़ क्या है, मेजर ऑफ वैल्यू। हम ये चीज़ देखेंगे अगर मुझे कोई चीज़ नापनी है तो मैं कैसे नापता वहाँ पे, मैंने बोला था ना एक गेहूं के बदले में आप क्या एक मछली दे दोगे, एक गेहूं के बदले में क्या आप एक फल दे दोगे। तो वो चीज़ें मेज़र करने के लिए नया आपका जो है हमने करेंसी ले दिया, हमने एक फिक्स कर दिया, हाँ भाई सौ रुपये है, अब सौ रुपये में कोई भी चीज़ जो है फल इतने मिल सकते हैं, गेहूं इतना मिल सकता है। तो हमने उनकी वैल्यूज़ जो है वो मेज़र करके एक मीडियम पे ले आई, जिसे हमने क्या बोल दिया, करेंसी, जो अभी हम यूज़ करते हैं। तो दो आपकी इंपॉर्टेंट चीज़ें हो गई प्राइमरी में, Medium of Exchange और मेजर ऑफ वैल्यू। अच्छा, सेकेंडरी फंक्शन इसके क्या होते हैं, डिफर्ड पेमेंट, है ना। डिफर्ड पेमेंट क्या, अगर मुझे बाद में पे करना है तो आपका कैसे होता है, क्रेडिट कार्ड, यही तो होता है, क्रेडिट कार्ड होता है, लोन वाला सिस्टम होता है, बैंकिंग पूरा सिस्टम होता है, तो ये डिफर्ड पेमेंट के लिए ही तो काम करता है आपका। या फिर आपका स्टोरेज ऑफ वैल्यू, कि मुझे पैसा इकट्ठा करना है, मैं पेपर करेंसी है मैं उसे स्टोर कर सकता हूँ, मेटल करेंसी है मैं उसे स्टोर कर सकता हूँ, है ना। इसी वजह से तो ये चीज़ें हैं ऐसे आपका चलती हैं, ठीक है। तो ये फंक्शन समझ में आए। चलो थोड़ा सा और आगे चलते हैं। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जिससे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन बनता है कि बेटा ये M one, M two, M three, M four ये क्या मनी होता है, किस चीज़ को हम एम वन बोलते हैं, किस चीज़ को हम एम टू बोलते हैं, है ना। तो देखो आपका एक सिंपल चीज़ है समझना, सबसे सिंपल सबसे बेसिक चीज़ समझना कि अगर आपसे पूछा जाए एम वन जो होता है, एम वन कौन सा पैसा होता है जिसे हम एम वन बोलते हैं, तो बेटा वो पैसा जो आपके हाथ में है, आपके पास जो पैसा है, चाहे वो कॉइन हो, चाहे वो करेंसी नोट हो या कुछ भी हो, है ना। या जो आप बैंक में डिपॉजिट करते हो ना, बैंक में दो तरीके के डिपॉजिट होते हैं आपका, एक टाइम डिपॉजिट होता है, एक डिमांड डिपॉजिट होता है। डिमांड डिपॉजिट आप कभी भी निकाल सकते हो, टाइम डिपॉजिट जो होता है वो आप एक फिक्स टाइम के बाद ही निकाल सकते हो। तो ये जो डिमांड डिपॉजिट होता है बैंक में, आपके सेविंग अकाउंट में जो आपने पैसा जमा किया होता है, जो आप कभी भी बैंक के पास जाते हो, एक फॉर्म भरते हो और बैंक आपको पैसा दे देता है, ठीक है। या आप बैंक के पास जाते हो और आप कार्ड वहाँ पे पुश करते हो और आपको वहाँ से पैसा मिल जाता है, या एटीएम के पास आप जाते हो, एटीएम से आप क्या करते हो, पैसा निकालते हो। तो ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, demand डिपॉजिट। तो वो पैसा जो या तो आपके हाथ में है, आपकी पॉकेट में है, आपके घर पे है, या बैंक में जो आपके demand डिपॉजिट वाले खाते हैं, सेविंग खाते जो हैं, वो सारा जो पैसा होता है ना, वो क्या होता है आपका एम वन करेंसी। ये वो पैसा होता है जिसे आप कभी भी खर्च कर सकते हो। खर्च होने में आपका सबसे पहले जो आप पे पैसा मिलेगा वो कौन सा मिलेगा आपको, यही वाला पैसा मिलेगा। इस वजह से हम इसे क्या बोलते हैं, नैरो मनी, या इसे हम बोलते हैं आपका एम वन। लिक्विडिटी सबसे ज़्यादा, लिक्विडिटी होने का मतलब सिंपल इतना है कि आपका वो पैसा जो आप सबसे इजी तरीके से सबसे जल्दी खर्च कर पाओ, तो वो होता है। अब देखो ये आपके हाथ में पैसा है, आपको कोई चीज़ दिखी, आपने तुरंत पे कर दिया, खर्च हो गया। तो ये क्या होता है आपका लिक्विडिटी सबसे ज़्यादा होती है। एम टू पे आते हैं। अगर हम एम टू की बात करें तो एम टू वो करेंसी होती है जिसमें एम वन है, एम वन के साथ आपका जो है वो, वो पैसा जो आपका पोस्ट ऑफिसेज में डिपॉजिट है। अच्छा बेटा देखो, पहले ना बैंक आपके नहीं हुआ करते थे, है ना, पहले हर जगह बैंक नहीं हुआ करते थे, बैंक जो है वो कम हुआ करते थे, पोस्ट ऑफिस सब जगह हुआ करते थे। मतलब गांव-गांव में जाओगे आप तो गांव-गांव में आपको पोस्ट ऑफिस तो मिल जाएंगे लेकिन बैंक नहीं मिलेंगे। तो यहाँ पे क्या था, पोस्ट ऑफिस आपके घर के पास हुआ करता था गाँव में, तो लोग पोस्ट ऑफिस से जाके तुरंत पैसा निकाल सकते थे, है ना। तो लोग क्या करते थे, पोस्ट ऑफिस से इजीली पैसा निकाल सकते थे। तो वो जो पैसा है जो आपके पोस्ट ऑफिस से आप निकाल सकते हो, वो पैसा भी आपका कैसा रहेगा, ईजी मनी रहेगा, वो पैसा भी आपका लिक्विड मनी रहेगा। तो यहाँ पे एम वन के साथ जो पोस्ट ऑफिस का डिपॉजिट होता है उसे भी हम आपका क्या बोल देते हैं, उसे हम एम टू बोल देते हैं। एम टू भी एक लिक्विड होता है, एम वन से कम होता है लेकिन वो भी लिक्विड होता है, क्योंकि जल्दी से आप पोस्ट ऑफिस जा सकते हो, पैसा निकालोगे और आप खर्च कर सकते हो, आपकी रिक्वायरमेंट है तो। ठीक है, चलिए एम थ्री पे आते हैं। M one plus time deposit. अब टाइम डिपॉजिट क्या होता है, मैंने बोला एफ डी, एफ डी होती है बैंक में, फिक्स डिपॉजिट बोलते हो ना, तो एफ डी जो बैंक में होती है वो टाइम डिपॉजिट है कि एक साल की एफ डी, दो साल की एफ डी, तीन साल की एफ डी, या फिर आर डी रिकरिंग डिपॉजिट जो आपका किसमें होता है, आपका पोस्ट ऑफिस में होता है। ये सारी चीज़ें जो होती है ना टाइम डिपॉजिट, ये आपका M one plus time deposit को हम क्या बोल देते हैं, एम थ्री। ये पैसा निकालने में आपको टाइम लगेगा क्योंकि एफ डी है, एक साल बाद आप उसे खर्च कर सकते हो। आर डी है, आर डी दो साल की, चार साल की, पाँच साल की होती है रिकरिंग डिपॉजिट, तो वो आपका दो चार पाँच साल बाद आप उसे खर्च कर सकते हो। समझ में आया? तो आप उसे बहुत जल्दी से खर्च नहीं कर सकते हो। तो ये आपका लिक्विडिटी जो होती है इसकी कम होती जाती है। एम वन की सबसे ज़्यादा लिक्विडिटी, एम टू की उससे कम, एम थ्री की उससे कम लिक्विडिटी होती है।
ठीक है। और देखो एम फोर क्या होता है बेटा, है ना, एम फोर क्या होगा, एम थ्री आपने प्लस कर लिया, मतलब आपने क्या हो गया, एम वन वाला जितनी भी करेंसी आपके हाथ में थी, है ना, आपके जो डिमांड डिपॉजिट थे वो, फिक्स्ड डिपॉजिट जो बैंक में थे वो, उसके अलावा पोस्ट ऑफिस का भी डिपॉजिट जो था वो, मतलब जो आपका M one, M two, M three तीनों को अगर मैं ऐड कर दूं तो वो मिलके क्या हो जाता है आपका एम फोर, ठीक है। M one, M two, M three तीनों के कॉम्बिनेशन जो होते हैं उसे मिला के हम क्या बोल देते हैं आपका एम फोर बोल देते हैं, जो होता है आपका एम फोर, ठीक है। लेकिन एम फोर में आपका क्या एक्सक्लूड होता है, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट्स वगैरह जो होते हैं वो आपका एम फोर में इंक्लूड नहीं होते हैं, ठीक है। इसे हम ब्रॉड मनी कहते हैं और इसकी लिक्विडिटी जो होती है कंपैरेटिव जो होती है काफ़ी कम होती है, क्योंकि ये पैसा आप इतना ईजिली नहीं निकाल सकते हो, ठीक है। तो चलिए यही आपका मनी का छोटा सा कंसेप्ट था, ये कंसेप्ट हमने समझा। आगे इससे रिलेटेड ही आपका बैंकिंग पढ़ेंगे हम, है ना। अभी तो हमने आपका मनी पढ़ा है, उसके बाद हम बैंकिंग पढ़ेंगे, उसके बाद हम इन्फ्लेशन वाला जो टर्म है जो आपके क्वेश्चन सबसे ज़्यादा प्रोबेबिलिटी होती है वो हम यहाँ पे समझेंगे, ठीक है। तो बेटा अगर आपको ये समझ में आया हो ना तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, है ना, चैनल को सब्सक्राइब करना अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो, और पीडीएफ्स वगैरह के लिए हमारा टेलीग्राम जो है वो ज्वाइन कर लेना, ठीक है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।